हेलो एवरीवन, आज के chart of the week video में कुछ डिफरेंट है बिकॉज़ मैंने देखा कि काफी सारे चार्ट्स में ब्रेकआउट देखने को मिल रहे हैं, तो इसीलिए आज की वीडियो में मैं आपके साथ तीन chart of the week stock discuss करूँगा जिसमें अच्छे वाला ब्रेकआउट है और तीन स्टॉक्स आपको वॉच लिस्ट में रखने हैं जिसमें हमें रिवर्सल ब्रेकआउट या रिवर्सल chart pattern देखने को मिल रहा है। और इन दोनों में से एक एक स्टॉक मैं आपको अपनी तरफ से बताऊँगा कि मुझे कौन सा बेस्ट लग रहा है शॉर्ट टर्म के लिए। तो मेरी जो बेस्ट है वो आप वीडियो के लास्ट में आपको देखने को जरूर मिलेगा। तो ये सब मैं डिस्कस करने से पहले एक बार आपको निफ्टी बैंक निफ्टी पर एक क्विक शॉर्ट अपडेट। तो निफ्टी भी आप देखोगे, निफ्टी अभी लाइफ टाइम हाई क्रॉस करने वाला है। अगर लाइफ टाइम हाई क्रॉस करता है तो वहाँ पर आपका इमीडिएटली टारगेट रहना चाहिए ये जो है उन्नीस हजार और उसके ऊपर सस्टेन रहता है तो दो तीन सौ पॉइंट ऊपर जा सकता है। बट अगर लाइफ टाइम और हाई क्रॉस करता है तो आप एक बात ध्यान रखना कि देखिए जैसे ये लास्ट टाइम इसने high life time high cross किया था और उसके बाद अगर जब ये नीचे प्राइस आ गया था फिर कंटिन्यू नीचे, तो ये अगर लाइफ टाइम हाई क्रॉस करता है तो उसके ऊपर सस्टेन रहना चाहिए इस हाई के ऊपर, या जो अगर नेक्स्ट वीक मान लीजिए हाई क्रॉस करता है उसके ऊपर वीकली क्लोज देता है तो वो वीक के ऊपर प्राइस सस्टेन रहना चाहिए। अगर वो प्राइस नीचे आता है तो फिर वो चार्ट फिर चेंज हो सकता है, तो आप इस बात का ध्यान रखें। और अगर बात करें अब बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी का अभी ये जो रिसेंटली हाई बना था लाइफ टाइम हाई, उसको अभी ब्रेक करने वाला है, क्योंकि यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है तरतालीस तीन सौ का। तरतालीस तीन सौ का जब तक होल्ड कर रहा है बैंक निफ्टी तब तक हमें ऊपर की साइड अप साइड हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि वीकली चार्ट पे देखिए तो यहाँ last one two three times इसने तरतालीस हजार तीन सौ के लेवल से बार बार सपोर्ट लिया है और काफी अच्छी देखिए वीक बन रही है नीचे से, तो ये अभी न्यू लाइफ टाइम हाई बना सकता है। तो इस पर आपको आ, अपनी नजर में रखें बैंकिंग के स्टॉक्स खास तौर पर, पर भी। तो अब हम बात करते हैं आज का हमारा आज के हम जो हमारा chart of the week stocks है, उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा एक बार ये भी बता देता हूँ कि ये जो हमारे देखिए last chart of the week stocks थे, जैसे उनमें क्या आपका रिव्यू है। जैसे आप देखिए कि राम रत्ना मैंने आपको दिया था एक राम रत्ना ग्लोबल वायर्स, तो ये देखिए इसमें अच्छा ये आपको टू टाइम्स मैंने आपको दिया दो सौ अठारह के लेवल से और ऊपर ये टू नाइन्टी टू तक चला गया, काफी अच्छा मोमेंटम है। और एक एच बी एल ग्लोबल दिया था आपको, तो ये भी देखिए H B L sorry H B L power, तो एच बी एल पावर दिया आपको दिया था, ये भी स्टॉक देखिए काफी अच्छा one fifty five, one fifty five तक चला गया। तो ये जो लास्ट वीक में मैंने आपको दो स्टॉक्स दिए थे उन पे है। और आप एक और बात देखिए कि मैंने जैसे आपको वीक के बीच में मतलब मोस्टली ऑलमोस्ट मैं आपको डेली ब्रेकआउट स्टॉक डिस्कस करता रहता हूँ। और ये देखिए जैसे chart of the week दो बार रिकमेंड किया, ये, ये स्टॉक था हैक, chart of the week में नहीं, ये आपको डेली ब्रेकआउट में दिया था। और ऐसे ही मैंने और आपको स्टॉक डिस्कस किए।
तो ये स्टॉक भी जैसे आप अपनी वॉच लिस्ट में लगा सकते हो, तो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ। वैसे मैं तीन स्टॉक आपको न्यू वॉच लिस्ट बताऊंगा, बट ये जो ऑलरेडी रिकमेंड किए हुए हैं ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये स्टॉक्स भी अच्छे ब्रेकआउट दे रहे हैं, कंटिन्यू अप ट्रेंड में है। जैसे एशियन पेंट देखिए यहाँ पर ये टू डेज, ये देखिए यहाँ पर ये इनसाइड कैंडल बनाकर ब्रेकआउट दे रहा है, तो ये स्टॉक्स भी अच्छे हैं। ये स्टॉक मैंने आपको दो बार रिकमेंड किए। और आप देखिए कि जैसे डिक्सन टेक देखोगे, ये स्टॉक कहाँ पे आपको रिकमेंड किया था, ये थ्री थाउजेंड के लेवल वाला पैंतालीस सौ तक चला गया। अब ये अच्छे प्रॉफिट बुकिंग के लेवल पर आ रहा है। अगर यहाँ से कंटिन्यू रहता है तो ये अपडेट ऊपर चलता जाएगा। तो ये जस्ट मैं अपडेट दे रहा हूँ आपको। और एक आपको स्टॉक देखिए स्मॉल प्राइस वाला दिया था मेन इंफ्रा, तो ये स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक के लिए दिया था जब 86 का इसका लेवल ब्रेक हुआ था, और ये देखिए अभी 115 तक चला गया। तो ये स्टॉक भी अभी न्यू लाइफ टाइम हाई बना सकता है। इस स्टॉक को भी अपने आप बाय ऑन डिप्स करते रहिए। और ऐसे ही स्टॉक मैंने देखिए अगर लिस्ट काफी लंबी हो जाएगी क्योंकि काफी सारे स्टॉक्स में ये देखिए एचसीएल टेक आपको 1100 के लेवल पर दिया था, एक हज़ार अस्सी के लेवल पर, ग्यारह सौ पचास। तो अभी ये भी देखिए ये द्वारा फ्रेश ब्रेकआउट देने वाला है एचसीएल टेक, तो ये स्टॉक भी आप अपने वॉच लिस्ट में लगा सकते हो। तो ये ब्रेकआउट देगा तो फिर फर्दर आगे नेक्स्ट मोमेंटम इसमें बारह सौ के लेवल रहेंगे। तो ऐसे और मैंने आपको देखिए स्मॉल स्मॉल प्राइस के काफी दिए, जैसे इंडिया सीमेंट, हिंदकोपर, तो ये सारे स्टॉक मैंने आपको देखिए देता गया। तो इंडिया सीमेंट में भी देखिए बार बार वन नाइनटी लेवल वाला दिया, टू थर्टी फोर। तो मैं ये आपको इसलिए बता रहा हूँ कि ये सारे स्टॉक हैं, ये सारे स्टॉक आपको जो ऑलरेडी मैंने रिकमेंड किए हुए हैं, इन सब स्टॉक को आप अपने वॉच लिस्ट में भी लगा सकते हो, बाय ऑन डिप्स करके चलते हो। जैसे आपको प्राइस एक्शन डेली के चार्ट पर इंट्राडे में कोई ट्रेंड रिवर्सल दिखाई दे तो वहां पर भी आप इसको बाय ऑन डिप्स करके ऐड कर सकते हो। तो ये देखिए आपको फायदा रहता है कि अगर आप मेरी डेली की ब्रेकआउट वीडियो देखते हो तो इसीलिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप डेली की ब्रेकआउट वीडियो भी आप देख पाओ, आप उसका बेनिफिट उठा पाओ। अब बात करते हैं आज के fresh break, fresh watch list. पहला आपका वॉच लिस्ट स्टॉक है आईआरसीटीसी। ये आपको अपने वॉच लिस्ट में रखना है आईआरसीटीसी, क्योंकि ये देखिए लॉन्ग करेक्शन देने के बाद अब भी इसमें ये देखिए एक ट्रेंड रिवर्सल दिखाई दे रहा है। अगर ये 650 के ऊपर कंटिन्यू रहता है तो देन 750, या फिर यहाँ पे टाइम स्पेंड भी करता है तो इस स्टॉक को अपने बाय ऑन डिप्स में रडार में रखिए। टारगेट रहेगा 750 तक के, क्योंकि यहाँ पे देखिए कि डबल बॉटम ऑलरेडी ये स्टॉक बना चुका है। डबल बॉटम प्राइस पहले यहाँ ऊपर गया फिर वापस, तो डबल बॉटम प्राइस बनाकर ऊपर जाने की ट्राई कर रहा है। एक स्टॉक है यूबीएल, ये स्टॉक देखिए अभी बिल्कुल ये जो प्राइस होता है टू हंड्रेड ईएमए वाला, जो हमारा मैंने स्ट्रेटजी आपके साथ ऑलरेडी शेयर, शेयर की हुई है, तो ये स्टॉक बिल्कुल होलसेल के प्राइस पे मिल रहा है। अगर आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है, शॉर्ट टर्म का, तो डिप्स में बाई करते दीजिए, या शॉर्ट टर्म में इसमें ब्रेकआउट भी देखने को मिल रहा है। टारगेट इसमें अठारह सौ प्लस के रहेंगे। ये सारे देखिए एफ एन ओ के स्टॉक्स भी हैं। और रेन इंडस्ट्री तीसरा स्टॉक है रेन इंडस्ट्रीज, ये स्टॉक मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। ये स्टॉक स्मॉल प्राइस वाला है रेन इंडस्ट्रीज।
तो ये देखिए रेन इंडस्ट्री न्यू स्टॉक है। तो अगर मैं बात करूं तो मुझे ये रेन इंडस्ट्रीज ज्यादा बेटर लग रहा है क्योंकि वॉल्यूम भी है। तो ये तीनों जो स्टॉक मैंने आपको फ्रेश बताई, इन तीनों स्टॉक्स में से मुझे रेन इंडस्ट्रीज वॉच लिस्ट के लिए ज्यादा बढ़िया लग रहा है, या मैं क्यों क्योंकि शॉर्ट टर्म के लिए इसमें मोमेंटम आ सकता है 190 प्लस के लिए। अगर एफएनओ में लेना है एक स्मॉल सा इसमें ट्राई करके ये यहाँ पर स्मॉल ये जब तक ये 160 के ऊपर, अगर 160 का स्टॉप लॉस लेकर इसमें 190 185 तक के टारगेट आ सकते हैं शॉर्ट टर्म, और प्लस 200 भी आ सकते हैं। तो इस स्टॉक को ये शॉर्ट टर्म के लिए बढ़िया स्टॉक है, एफएनओ में भी है ये। बात करते हैं आज का हमारा chart of the week first stock. जो फर्स्ट स्टॉक है हमारा आज का chart of the week PCBL limited. तो ये स्टॉक देखिए काफी चर्चा में भी है। पहले आप इसका मंथली चार्ट देखिए। मंथली चार्ट आप यहाँ पे देखोगे कि 2017 में काफी अच्छी वॉल्यूम तो बनी थी, बट वीक, इसलिए मैं आपको कहता हूं कि सिर्फ वॉल्यूम का मत देखो, साथ में ये भी देखो कि कैंडल कैसी फॉर्म हो रही है। तो ये जो इसका 2017-18 का लेवल था, तो ये करीब करीब अभी देखिए फाइव ईयर के बाद इसमें ब्रेकआउट आने जा रहा है। अगर ये मंथली कैंडल इसके ऊपर सस्टेन होगी तो और भी बड़ा इसमें मोमेंटम आएगा। अगर आप वीकली चार्ट देखोगे तो ये प्राइस ने यहाँ पे क्या किया, ये प्राइस आप देखोगे तो यहाँ पर ये देखिए राउंडिंग फॉर्म बना रहा है। तो अगर ये आपको डिप मिलता है 145 के आसपास तो वहां पर आप इसको फ्रेश ये बाय करके चल सकते हो ऐसे ही करंट प्राइस पर। करंट प्राइस पर इसलिए आपको ये देखिए डेली के कैंडल देखोगे तो डेली की कैंडल आपको दिखाई दे रही है कि ये 155 का लेवल, ये टू कैंडल से अभी थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहा है। अगर ये कैंडल नीचे आती है तो बढ़िया रहेगा आपको डिप्स ऑन बाय। अगर आप फ्रेश बाय आपने कर रखा है तो नीचे क्वांटिटी इसमें और ऐड कीजिए, ये बढ़िया रहता है। और देखिए राउंडिंग पैटर्न जैसे मैंने आपको एक अभी जो मेरा फ्री Telegram Channel है, तो ये देखिए मैंने फ्री Telegram Channel पर आपको मॉर्निंग में एमआरपीएल का चार्ट सेंड किया था। ये देखिए मॉर्निंग में जो एमआरपीएल का चार्ट सेंड किया था और प्राइस देखिए ये 69 से 74 5 तक चला गया। तो ये राउंडिंग पैटर्न का कमाल रहता है कि जब ये ब्रेकआउट देता है तो बड़ा मूव देता है। जैसे अभी भी यहाँ पे ये देखिए इसमें राउंडिंग पैटर्न का वीकली चार्ट पर 145 के लेवल पर ब्रेकआउट आ गया था। तो इस स्टॉक को अगर आपने टारगेट बांधना है तो टारगेट अगर मैं शॉर्ट टर्म की बात करूं, बट इसमें शॉर्ट टर्म के टारगेट ये रहेंगे 180 प्लस और 220। बट इसको टारगेट में ना बांधे, बड़े प्रॉफिट के लिए इसको ट्रेल करते जाइए और डिप में इसको बाय करो। अब बात करते हैं सेकंड स्टॉक। सेकंड स्टॉक देखिए टाटा मोटर डीवीआर। इस स्टॉक का मंथली चार्ट देखिए और पहले आप देखिए इस स्टॉक का टाटा मोटर, अगर आप सबको याद होगा, पुराने फॉलोअर हैं आप, तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि देखिए टाटा मोटर में आपको 400 के लेवल पर बार बार दे रहा था और ये स्टॉक है टाटा मोटर डीवीआर। ये मैं आपको एनएससी पे लेके चल रहा हूँ।
तो ये टाटा मोटर डीवीआर है, ये देखिए इसका 2014, 15, 16, इसमें यहाँ पे देखिए वन टू ऑलमोस्ट ये डबल टॉप बनाकर प्राइस नीचे आ गया था। तो अभी प्राइस फिर से वापस वहीं पे जाने की कोशिश कर रहा है, ट्राई कर रहा है, ऑलमोस्ट पहुंच जाएगा। और ये 2014, तो इसमें भी ये देखिए करीब करीब आ, ये करीब करीब आठ नौ साल बाद इसमें ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। और काफी टाइम से ये प्राइस सपोर्ट ले रहा था बार बार 180 के लेवल पर, और रेजिस्टेंस था इसका 240 तक, 240 के ऊपर निकलना स्टार्ट हुआ। उसके बाद ये देखिए 270 80 पर भी अब क्रॉस कर चुका है। तो ये स्टॉक मैं बात करूं तो ये स्टॉक एक बढ़िया है, क्योंकि वीकली चार्ट पे आप देखोगे इनसाइड कैंडल बनाकर प्राइस ऊपर जा रहा है। तो ये स्टॉक अगर आपको करंट प्राइस पर भी लीजिए 380 का ये शॉर्ट टर्म का टारगेट रहेगा। सॉरी, इसमें आप टारगेट के साथ साथ अगर आप इसमें डिप में भी बाई करोगे 260 70 के पास मिलता है, वहां पर भी आप इसको डिप में बाय जरूर करके चलिए। बट इसमें अगर आप लॉन्ग टर्म पोजिशनली आप होल्ड करोगे तो ये लाइफ टाइम जब आप देखिए लाइफ टाइम ये प्राइस क्रॉस कर जाएगा, तब आप फिर सोचोगे कि मैं नीचे डिप में बाय कर लेता तो बढ़िया रहता। तो इसको अगर ये लाइफ टाइम हाई क्रॉस करेगा तो ये इसमें बड़े बड़े टारगेट भी आएंगे, काफी अच्छा फ्यूचर इसमें देखने को मिल सकता है। अब आज का लास्ट स्टॉक बात करूंगा, ऐसे देखिए जो बड़े ब्रेकआउट से, मल्टी ईयर ब्रेकआउट से पहले अगर आपको भी कोई ऐसा स्टॉक लग रहा है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको रिप्लाई दूंगा कि यस उसमें ब्रेकआउट आ सकता है या नहीं आ सकता है। तो कुछ ऐसे ही कुछ मल्टी ईयर जो ब्रेकआउट आने वाले हैं तो आप कमेंट करके जरूर बताइए। लास्ट स्टॉक है एक अभी काफी दिनों से GRSE, तो ये सेक्टर भी देखिए काफी बूम कर रहा है। इस सेक्टर में काफी, इस सेक्टर के बाकी स्टॉक्स भी आप देखोगे सब में अच्छा मोमेंटम है, ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो ये GRSE stock है, ये GRSE देखिए काफी टाइम से ये यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा था, और ये आप देखोगे तो इसका ये एक सपोर्ट लेवल था 400, अब इसने इसको ब्रेक किया और ये आप इसको इसका ट्रेंड लाइन ऐसे भी बना सकते हो। तो ये देखिए एक तरह का ट्रायंगल पैटर्न का ये ब्रेकआउट है। तो अगर ये भी प्राइस आपको रीटेस्ट करता है तो आप इसको ले सकते हो। और स्टॉक में खासतौर पर पहले आप क्वांटिटी कम बाय करो फिर नीचे ऐड करो, क्योंकि स्टॉक कई बार ये थोड़ा सा एकदम प्राइस नीचे आता है। जैसे यहाँ पर भी आप देखोगे ये स्टॉक मैंने आपको पहले भी रिकमेंड किया था chart of the week में, जब इसका प्राइस था 280, उसके बाद थोड़ा ऊपर गया, फिर प्राइस नीचे आया, दोबारा सपोर्ट लेवल पर आया, फिर से दोबारा चलना स्टार्ट किया था। तो ये स्टॉक आपको मैंने पहले भी रिकमेंड किया हुआ है। तो ऐसे ही अगर ये दोबारा डिप आता है तो डिप में ऐड कीजिए और टारगेट आप इसमें रखिए एट लिस्ट यहाँ से डबल वन थाउजेंड प्लस टारगेट रखिए। तो अब बात करता हूँ कि मुझे बढ़िया स्टॉक्स कौन लग रहा है। तो मुझे अगर बात करूं तो ये GRSE stock बढ़िया है शॉर्ट टर्म में मोमेंटम के लिए, तो ये स्टॉक अच्छा है। और दूसरा PCBL भी शॉर्ट टर्म के लिए अच्छा स्टॉक्स है, तो मैं इन दोनों स्टॉक्स को डिप्स में भी ऐड करना चाहूंगा। तो I hope कि आज की वीडियो में आपको स्टॉक्स देखे मैंने भर भर के स्टॉक्स काफी स्टॉक दे दिए, तो वीडियो को लाइक करना ना भूलना और मेरे फ्री Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज वीडियो से I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला जरूर होगा। तो बाकी डेली आपके पास वीक के बीच में जो ब्रेकआउट वीडियो आती रहती हैं, तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब ना भूलना। और साथ में वीडियो का डिस्क्लेमर रहेगा कि मैं आपके साथ लर्निंग और एजुकेशन के माध्यम से वीडियो शेयर कर रहा हूँ, सो that कि आपकी लर्निंग इंक्रीज होती रहे, आप नया नया कुछ सीखते रहो। तो इसलिए अपनी एंट्री लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लीजिए और अपना रिस्क रिवॉर्ड देखिए, अपना रिस्क कैपेसिटी देखिए, उसी के अकॉर्डिंग अपना ट्रेड लीजिए। जब तक आपको कॉन्फिडेंस ना हो तब तक आप एंट्री ना कीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।